हाँ जी फ्रेंड्स, क्या हाल चाल? Welcome with Kritika Saw.
Well guys, आप लोग तो जान ही चुके हैं कि जनाब ने डिलीवरी वाला व्लॉग अपलोड करके सबका मुंह बंद कर दिया है कि ये सेरोगेसी नहीं है, ये ओरिजिनल डिलीवरी है जो कि मैडम ने की है। लेकिन अभी भी कुछ कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं, मतलब कुछ कुछ चीज़ें डिलीवरी वाले व्लॉग में मतलब जिस तरह से दिखाई गई है, अभी भी यकीन टोटली तरह से करना मुश्किल है कि हाँ ये क्या मतलब ओरिजिनल में सही में ऐसा हुआ है या सिर्फ इन्होंने आ, लोगों की बातें सुन करके हमारे बा, हमारी बातें सुन कर करके और वही वही चीज़ें दिखाई हैं। मतलब जो जो चीज़ के बारे में हम लोगों ने कंप्लेन की थी कि ये ये चीज़ ऐसा ऐसा हुआ है, कैनुला नहीं है तो कान में, सर पर कहीं पे कोई कपड़ा वगैरह नहीं है, आ, मैडम ऐसे ही बैठी बैठी है, ऊपर से पेन में हिलना डुलना घूमना फिरना चलना चेयर पे बैठना, ये सारा कुछ हुआ है। डिलीवरी के टाइम पर जो जनाब ने बोल रहे थे कि मैडम उछल रही थी, वो सारा कुछ ऐसा हो नहीं सकता, it's just impossible. तो सेम यही यही चीज़ जो जो पॉइंट हम लोगों ने कहा है, बेसिकली मैंने जो जो पॉइंट किया है वही वही चीज़ जनाब ने वो डिलीवरी वाले व्लॉग में दिखाया। उसके अलावा उन्होंने और कुछ नहीं दिखाया है, आ, ना तो बच्चे का चेहरा, ना बच्चे के बच्चे का कुछ भी कि डॉक्टर लेकर के जा रही है बच्चा होने के बाद उसे वॉश वगैरह करने के लिए, ये सब कुछ भी नहीं दिखाया। बस जो जो पॉइंट हम लोगों ने बोला वही पॉइंट दिखाया। तो मैंने तो ये चीज़ वैसे नोटिस नहीं की थी, लेकिन मेरी सब्सक्राइबर्स के चील जैसी आँखें हैं, उन लोगों ने ये चीज़ नोटिस की, तो उनके नोटिस करने के बाद मैं ये पॉडकास्ट बना रही हूँ। जैसा कि आप हॉस्पिटल देख लो, जब जब जनाब ने ये व्लॉग डाला था ना, तब मैडम इसे इशारा कर रही थी, देखो कि हॉस्पिटल ये है, क्योंकि इन लोग ये लोग क्या कर रहे थे, वुमेन हॉस्पिटल से फिर हॉस्पिटल अपना चेंज कर दिया, क्योंकि बेबी को बोला गया था कि एन आई सी यू में रखेंगे और वुमेन्स हॉस्पिटल में एन आई सी यू नहीं था। तो उसी समय इन लोगों ने हॉस्पिटल चेंज किया। जब रास्ते में जनाब आ रहे थे तो मैडम ने इशारा करके दिखाया कि देखो यहाँ हॉस्पिटल है, इस तरफ टर्न लेना है। तो जिस समय जनाब ने ये व्लॉग अपलोड किया था ना, उस समय हॉस्पिटल का नाम दिख रहा था, लेकिन अभी आप जा कर के देखोगे तो अभी उस चीज़ को कट कर दिया गया, वो क्लिप वहाँ से कट कर दी गई है और हॉस्पिटल का नाम नज़र नहीं आ रहा है कि कौन से हॉस्पिटल में ये लोग गए थे। जनाब ने व्लॉग में बोला भी है कि मीरा रोड से काफ़ी दूर है हॉस्पिटल, लेकिन हॉस्पिटल कौन सा है, कहाँ है, क्या नाम है, ये सब कुछ जनाब ने नहीं बताया। दूसरा कि हॉस्पिटल देखने में मतलब एक रूम टाइप का लग रहा है, मतलब एक आ, क्या बोलता है, बड़ा सा घर टाइप का लग रहा है, और वहाँ पे मात्र सिक्योरिटी गार्ड है, कोई नर्स वगैरह, कोई डॉक्टर, को, कोई पेशेंट का आना जाना या फिर पेशेंट के फैमिली का आना जाना, कोई रश, कोई भीड़, कुछ भी नहीं है। आमतौर पे हॉस्पिटल में तो हॉस्पिटल में सबसे ज़्यादा भीड़ होती है क्योंकि इतने सारे पेशेंट होते हैं, लेकिन यहाँ सिर्फ एक बॉडी गार्ड नज़र आ रहा है, बाहर वाला गार्ड नज़र आ रहा है, और उसी के चेयर पे मैडम बैठ करके इंतज़ार कर रही है। और उसके बाद फिर लास्ट जब यहाँ आती है तो इस वाले हॉस्पिटल में भी गार्ड के चेयर पे बैठ करके और गार्ड लोग इसको लेकर के जाते हैं इमरजेंसी वार्ड में। यहाँ भी कोई नर्स वगैरह नज़र नहीं आ रही है। फिर ओ टी में चले जाते हैं ये लोग। हम लोगों ने कहा था कि ओ टी में जाते हैं तो ओ ओटी में मैडम चिल्लाती है, ऐसा कुछ नहीं हो सकता है। तो ये क्या करते हैं, ओटी वाला सीन दिखा लेते हैं और वहाँ पर जब बच्चे का क्राई सुन आता है, बच्चा जब क्राई करता है, रोता है, वो वाला हल्का सा एक क्लिप इन्होंने डाला है। और मैडम जो उछल रही थी कि देखा मैंने कहा था ना मेरी गट फीलिंग है, बेटा होगा बेटा होगा, तो वो वाला सीन जनाब दिखा देते हैं कि हाँ देखो दीपिका इस तरह से उछल रही थी। ये बातें हो गई। फिर कैनुला वाला बात हम लोगों ने कहा था, तो कैनुला लगाते हुए, कैनुला निकालते हुए दिखाया गया है, बाद बाकी कहीं पर कुछ नहीं दिखाया गया। लेकिन कैनुला जब निकाल रही थी नर्स, तो मैडम का स्पेशली शूट कर करके कि यहाँ की नर्स ना बहुत अच्छी है, एकदम ऑनेस्ट है, बोल रही है कि थोड़ा सा दर्द होगा और तभी कैनुला निकलेगा, मतलब ये चीज़ दिखाया। हम लोगों ने कैनुला वाला बात छेड़ा था तो कैनुला वाला बात दिखाया। फिर हम लोगों ने कहा कि नहीं बैठ नहीं सकती है, उन लोगों को वैसा स्टिच के टाइम पर पे मैडम बैठ नहीं सकती, हिल नहीं सकती, तो स्पेशली दिखाया गया है कि मैडम चेयर में बैठी हुई है। नेक्स्ट डे बाईस जून का व्लॉग, जनाब ने जो डिलीवरी वाला व्लॉग डाला उसमें बाईस जून करके उन्होंने लगाया, लिखा था और उसी समय में दिखाया कि मैडम बैठी हुई है, चाय पी रही हैं। उसके बाद वॉक करने के लिए नर्स उन्हें ले करके जा रही है कि चलो वॉक करने के लिए, साथ ही साथ बेबी से भी मिल लेना। तो वो भी डिलीवरी के ठीक नेक्स्ट डे, जिसका सी सेक्शन से डिलीवरी हुआ है। यहाँ तो सी सेक्शन से डिलीवरी होने के नेक्स्ट डे सुबह में जब मैं खिचड़ी वगैरह खा लेती है मैडम, तब जनाब इसे घुमा रहे हैं, ये करवटें बदल रही है। जबकि सी सेक्शन का जब होता है तो इतनी जल्दी करवटें बदलना, अगले ही दिन खिचड़ी खा लेना, यहाँ तो तीन दिन तक सिर्फ पानी पर रखा जाता है कि थोड़ा सा स्टिचेस जो है जो आपका सूख जाए तब आप कुछ खाओ, ताकि वो टूटने का डर ना रहे, निकलने का डर ना रहे। और इसे अगले ही दिन खिचड़ी खाने को मिल रहा है, नेक्स्ट डे चाय पी रही है गरम गरम। मतलब कुछ समझ नहीं आया कि सही में स्टिचेस लगे हैं कि नहीं लगी हैं। हो सकता है शायद नॉर्मल डिलीवरी और बात को बढ़ा चढ़ा करके बोलने के चक्कर में इन लोगों ने सी सेक्शन कर दिया कि हाँ सी सेक्शन है, थोड़ा सा और लोगों पर सिंपैथी पाने का हम लोगों को एक ये तरीका मिल जाएगा। और I think कि प्री मेच्योर डिलीवरी भी नहीं है, ये मैडम को कन्फ्यूजन हुआ होगा, ये सबा के शादी के टाइम से ही प्रेग्नेंट है और ये प्री मेच्योर डिलीवरी नहीं, ये ठीक टाइम पर अपना डिलीवरी हुआ है, लेकिन लोगों से सिंपैथी गेन करने के लिए इन्होंने इस तरह से किया होगा। तो बेसिकली कहने का ये मतलब है कि जो जो पॉइंट्स हम लोगों ने कहा वही वही पॉइंट्स जनाब ने दिखाए हैं, उसके अलावा उन्होंने और कुछ दिखाया ही नहीं। हाँ, बच्चे का पिक्चर जो वो अपनी अम्मी जान को दिखा रहे थे वो अपने फ़ोन में दिखा रहे थे कि देखो जब बच्चा हुआ तो ऐसे ऐसे रो रहा था, ये बच्चे का पिक्चर है, ये है वो है, वो उन्होंने हम लोग के साथ में शेयर नहीं की। तो खैर सस्पेंस क्रिएट करना तो इन लोगों की आदत है, वो सस्पेंस क्रिएट किए हुए हैं कि ये बच्चे का फ़ोटो में अलग से एक एज अ कंटेंट उसको यूज़ कर करके बच्चे को भी नहीं छोड़ना, बच्चे को भी एज अ कंटेंट यूज़ करके उसे अपने ब्लॉग में दिखाने वाले हैं जनाब, वो तो आगे हमें पता चल ही जाएगा। लेकिन ये जो कुछ पॉइंट्स हैं जो कि अभी भी क्लियर नहीं हुई, समझ में नहीं आई कि जब सी सेक्शन हुआ है तो फिर नेक्स्ट डे से ही मतलब इतना उछल कूद और ये सारा कुछ हो जाना, और जो जो पॉइंट हम लोगों ने नोटिस किया वही वही पॉइंट सिर्फ दिखाना, ताकि लोगों का मुंह बंद हो सके। तो भैया ये कुछ समझ नहीं आया। तो अगर आप लोग को भी ऐसा लगता है, ये सारा कुछ डाउट है, तो प्लीज़ मुझे कमेंट में करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मेरे सब्सक्राइबर को तो ऐसा लगता है, उन्होंने मुझे कहा तभी मैंने ये पॉडकास्ट बनाया है और मुझे लगता है कि उन्होंने सही नोटिस किया है। मैं ये चीज़ नोटिस नहीं कर पा रही थी, लेकिन मेरे सब्सक्राइबर ने ये चीज़ नोटिस किया है। तो इस इस पॉडकास्ट का फुल्ली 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 जो श्रेय जाता है वो मेरे सब्सक्राइबर्स को जाता है। Thank you कि आप लोगों ने ये चीज़ नोटिस की और उसके बाद मैंने ये पॉडकास्ट बनाया है। तो वेल गाइस, आप लोग भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इस ये जो ये जो पॉइंट्स मैंने नोटिस किए हैं आ, मेरे सब्सक्राइबर्स के थ्रू मैंने ये जो पॉइंट्स बताए हैं, इसमें आपको कितना सच लगता है और क्या लगता है आपको, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और दीपिका मैडम और इब्राहिम फैमिली और उनके प्यारे जनाब, उनके गुरूर के बारे में जानकारी पाने के लिए, उनसे रिलेटेड वीडियोस को जानने के लिए चैनल पे बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Have a nice day, bye bye.